नमस्कार, मैं हूँ शकील खान। MP Tak की टीम अब आ पहुँची है सोनकच्छ विधानसभा सीट पर। इंदौर भोपाल हाईवे पर बसे सोनकच्छ में हम बात करेंगे इस क्षेत्र के जनप्रतिनिधियों के साथ, क्षेत्र की जनता से। क्या कुछ क्षेत्र के नेताओं ने यहाँ की जनता के साथ किए थे वादे, क्या कुछ है उनके दावे और क्या कुछ क्षेत्र की जनता के मन की है बात, तमाम मुद्दों के साथ हम टटोलेंगे जनता की नब्ज को। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है digvijay singh सरकार में नगरीय प्रशासन मंत्री और KAMALNATH सरकार में पीडब्ल्यूडी एवं पर्यावरण मंत्री रहे, सोनकच्छ से पांच बार के विधायक और Congress के कद्दावर नेता SAJJAN SINGH VERMA जी। हम उन्हीं से जानना चाहेंगे कि Congress की पंद्रह महीने की सरकार में क्या कुछ उनकी उपलब्धि रही, क्षेत्र की जनता को क्या कुछ सौगातें दी और आने वाले 2023 विधानसभा चुनाव को लेकर उनकी क्या कुछ प्राथमिकताएं हैं। भैया, MP Tak में आपका स्वागत है।
जी शुक्रिया।
भैया,
सवा साल की सरकार की आप उपलब्धि पूछ रहे हैं, मैं तो सोनकच्छ के पूरे Madhya Pradesh की बता दूं। यहाँ पे सवा साल की सरकार में सोनकच्छ विधानसभा में कम से कम चालीस से बयालीस सड़कों का निर्माण हुआ है। यहाँ गौशाला, जो गौ माता मारी मारी फिरती है, धर्म के पाखंडी बीजेपी के लोग गौ माता की पूंछ पकड़ के राजनीति की वेतरणी पार कर लेते हैं गौ माता के नाम पे, लेकिन गौ माता जब उनका मतलब निकल जाता है तो उसकी तरफ देखते भी नहीं। हमने सैकड़ों गौशालाएँ बनाई। हमने इस विधानसभा क्षेत्र में साढ़े तीन हज़ार करोड़ की पेयजल योजना नर्मदा काली सिंध गांव-गांव में पाइपलाइन के जरिए पाइपलाइन बिछ रही हैं। KAMALNATH जी ने सबसे पहले उसका भूमि पूजन किया था। साढ़े तीन हज़ार करोड़ की योजना है। इस हमने यहाँ पे हॉस्पिटल में, जो हमारा सोनकच्छ का हॉस्पिटल है, वहाँ पे अभी पचास तमाम राशि करोड़ों की आई है, जो उसका निर्माण हुआ, बड़ा भवन बन के और सुविधाएं होंगी। हमने कई एम्बुलेंस दी हैं इस क्षेत्र में और कोरोना काल में मैंने पचास लाख रुपए दिए हैं सोनकच्छ की हॉस्पिटल में ऑक्सीजन प्लांट बने, क्योंकि ये ये तो पंगु सरकार है, ये तो कुछ करती नहीं है, ढकोसलेबाजी करती है। इसके साथ साथ में सोनकच्छ के साथ साथ चूँकि आष्टा भी लगा हुआ क्षेत्र, वहाँ भी वहाँ सांसद और वहाँ के विधायक सोए हुए थे, तब पच्चीस लाख की राशि मैंने वहाँ भी दी कि अनुसूचित जाति के लोगों को ये क्षेत्र है, वहाँ भी हमने दी।
अट्ठाईस लाख किसानों का कर्ज माफ,
हमने हजारों हज़ार किसानों का, ये सोनकच्छ के संदर्भ में पूछ रहे हो तो हजारों हज़ार किसान का हमने कर्ज माफ़ किया है। ये ऑन रिकॉर्ड है, लिस्ट है हमारे पास।
दो चरण।
दो चरण में माफ़ की, तीसरा चरण और आने वाला था, लेकिन सवा साल की सरकार में हम जितना कर सकते थे हमने किया है। स्कूलों का निर्माण, तमाम सारी बातें हमने करी यहाँ पे, जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं। किसान बड़ा खुश था उस समय, उसकी फसल का बहुत बढ़िया मूल्य मिला था। हमारे समय खाद की कोई दिक्कत नहीं थी। इस समय तो किसान को दो दो बोरी के लिए तीन तीन दिन लाइन में लगना पड़ रहा है। और झूठा मुख्यमंत्री बोलता है कि किसान भाइयों बहनों घबराना मत, खाद की प्रचुर मात्रा है, किसान भाइयों घबराना मत, तुम्हारी फसल का दुगना मूल्य दिलाऊंगा। ये हम लोगों ने तो जो करके दिखाया। KAMALNATH जी के प्रति मध्य प्रदेश की जनता में सहानुभूति है कि एक अच्छे विचारों वाला मुख्यमंत्री मिला था। सवा साल की सरकार रही। ये भाजपाइयों ने जो 18 साल में भ्रष्टाचार का पैसा कमाया, उससे विधायकों को खरीद फरोख्त करके KAMALNATH जैसे व्यक्ति की सरकार गिराई। तो एक बार इस मध्य प्रदेश की जनता KAMALNATH जी को फिर मुख्यमंत्री देखना चाहती।
भैया, पंद्रह महीने की सरकार में आपने बहुत कुछ दिया, जैसा कि आपने बताया सोनकच्छ को।
हम्म हम्म।
क्या मन में ऐसी कोई टीस रह गई, को बहुत कुछ करना चाहते थे क्षेत्र के लिए, ऐसा कोई काम जो अब करने की सोच रखी आप?
नहीं, देखिए, किसी भी राजनीतिक दल का या किसी भी राजनेता का अपने क्षेत्र के लिए पाँच साल का रोड मैप होता है कि पाँच साल में मुझे चरणबद्ध तरीके से ये ये करना है। अब सवा साल में जितना कर सकता था उससे ज़्यादा मैंने इस क्षेत्र में किया है। तीस तो रहेगी कि पाँच साल सरकार रहती तो चप्पे चप्पे में सड़क बन जाती, किसान के हाथ मजबूत होते, किसान के नौजवान बेटे को रोजगार के अवसर पैदा करते। ये महंगाई का दावानल मेरे प्रदेश की गृहिणियों को लील जा रहा है, कितनी उनके गृहिणियों का बजट बिगड़ गया है। तो कई चीज़ें करना थी, स्कूल का डेवलपमेंट, हॉस्पिटलों का डेवलपमेंट, सड़कों का उन्नयन, तमाम सारी बातें थी। बिजली के लिए हम अपने वचन पत्र में ले रहे हैं अभी। किसान सबसे ज़्यादा दुखी है इस समय बिजली से। इतनी दुष्ट सरकार है बीजेपी की कि सौ का ट्रांसफार्मर लगाया और कनेक्शन डेढ़ सौ का दे देती तो यूं ही जल जाए तीन दिन में। हर गांव में इस समय ट्रांसफार्मर की डिमांड है, आवश्यकता है। हम अपने वचन पत्र में ले रहे हैं कि जिन गांवों में अतिरिक्त ट्रांसफार्मर की आवश्यकता होगी, छः महीने के अंदर हम अब सरकार अपनी राशि से अतिरिक्त ट्रांसफार्मर बिना किसी शुल्क के लगा के देगी, ताकि किसानों को बार बार आग मिचौनी ना हो। हमारी कोशिश होगी कि दस घंटे निर्बाध गति से हम बिजली का प्रदाय करें। अभी तो दो घंटे मिलती है, किसान रात भर जागता है और परेशान होता है। तीन घंटे मिली फिर काट दी, फिर तीन घंटे दी। दस घंटे निर्बाध गति से उसे बिजली मिलना चाहिए। और हर आ, मैं कहता हूँ कि जो हमारी वरिष्ठ फसल है, सोयाबीन, गेहूँ, इस तरह की जो सबका एमएसपी बढ़ा हुआ मिनिमम सपोर्ट प्राइस किसान को मिलना चाहिए। ये
भैया, इंदौर भोपाल हाईवे पर सोनकच्छ क्षेत्र बसा हुआ है, लेकिन आज भी जो है क्षेत्र का युवा जो है, चाहे वो पढ़ाई हो या रोजगार के लिए DEWAS या इंदौर का रुख करता है, तो 2023 को लेकर ऐसा कोई प्लान है कि मान लीजिए यदि आपकी सरकार आती है तो कोई उद्योग बड़े लगाएंगे या कोई मेडिकल या इंजीनियरिंग कॉलेज?
क्या 230 विधानसभा क्षेत्र से 230 विधानसभा में उद्योग लग जाएंगे? उसके नियम हैं, नॉर्म्स हैं। उद्योग क्षेत्र स्थापित करने के कुछ नियम होते हैं। अभी थोथी घोषणा की थी बीजेपी ने चापड़ा के पास, हम बड़ा एयरपोर्ट बनाएंगे, औद्योगिक वो बनाएंगे, ये सब थोथी बातें हैं।
भैया, आपके क्षेत्र में सरसोदा में मुख्यमंत्री ने
हमारे क्षेत्र में, हमारे अजी हमें मैं वही उसी पे आ रहा हूँ, वहाँ पे क्या सुविधाएं दी आपने? सरसोदा में आपने औद्योगिक क्षेत्र तो बना दिया, वोट लेना था आपको उस समय, क्या सुविधा है? उद्योग क्यों नहीं लग रहे? क्योंकि बीजेपी की सरकार की नीति है किसान भी परेशान हो और किसान का नौजवान बेटा भी परेशान हो, कोई सुविधा वहाँ नहीं, क्यों नहीं आ रहे उद्योग? यदि औद्योगिक क्षेत्र आपने घोषित कर दिया तो उद्योग सैकड़ों की तादाद में लग जाना देना। उस क्षेत्र को हमारी सरकार आने के बाद हम डेवलप करेंगे और बड़े उद्योग लाएंगे।
भैया बहुत ही कम समय बचा हुआ है, 2023 की रणभेरी बज चुकी है, किस मुद्दे को लेकर जनता के बीच में जाएंगे?
हाँ, हम्म। देखिए, किस मुद्दे को, सबसे बड़ा मुद्दा तो इस समय किसान है। नरेंद्र मोदी साहब ने बहुत लंबे लंबे भाषण दे दिए, किसान भाइयों बहनों मेरी सरकार बना दीजिए, आपका फसल का दोगुना मूल्य दिलाऊंगा और कृषि को उद्योग का दर्जा दूंगा। वो पचास परसेंट भी नहीं रहेगी उस फसल की कीमत, ना उनको कुछ पैसा मिल रहा है, खाद के लिए भटक रहा है, बिजली के लिए रो रहा है, ट्रांसफार्मर के लिए रो रहा है, खाद की बिल्कुल कमी है, ब्लैक में बीजेपी का हर कार्यकर्ता ब्लैक में बेच रहा है। ये सारी बातें हैं। तो हम तो परिपक्व व्यवस्था करेंगे। हॉस्पिटलों का उन्नयन होना चाहिए, पाठशालाओं का उन्नयन होना चाहिए, शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क, पानी, बिजली और नौजवानों के लिए रोजगार के अवसर पैदा हों, इस बात की कोशिश करेंगे।
कितने आश्वस्त है भैया 2023 की?
सौ प्रतिशत सरकार Congress की बनेगी, क्योंकि आम जनता, मैंने जैसे कहा कि ये KAMALNATH एक ऐसा मुख्यमंत्री मिला था जो भाषणवीर नहीं है। इनके यहाँ तो जो देखो डेढ़ घंटे से कम भाषण पेलते ही नहीं, पट्टा SHIVRaj CHOUHAN हो, नरेंद्र मोदी हो, दे भाषण पेल। KAMALNATH ने काम करके दिखाया, गौ माताओं की सुरक्षा के लिए गौशालाएं बनाई, वृद्धों का पेंशन एक हज़ार करना था, सवा साल की सरकार में हमने छः सौ कर दिया। ऐसे कई काम है, सौ रुपये में सौ यूनिट बिजली दी, आज दो दो तीन तीन हज़ार के बिल आ रहे हैं। तो इस प्रदेश का व्यक्ति चाहता है कि एक अच्छे दृष्टिकोण वाला व्यक्ति KAMALNATH जी है, उसको एक बार और पाँच साल के लिए मुख्यमंत्री बनाए।
भैया, कर्ज माफी जो किसानों की हुई थी उसे 2023 में और उस पर कुछ आगे अमल किया जाएगा?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हमारे तो वचन पत्र में है, यदि पाँच साल सरकार रहती तो एक एक किसान का कर्जा माफ़ होता कि नहीं होता, किसान खुद बोलेगा।
दो चरण में हमने पचास हज़ार और एक लाख का करा, कुछ जिलों में दो लाख भी करे, आगर वगैरह। हम अपने वचन पत्र में फिर ले रहे हैं, हो सकता है बढ़ा के लें कि और राशि हम सुविधा दें किसान को।
भैया एक और अहम सवाल, राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा निमाड़ मालवा से होकर निकली है, कितना असर जो है विधानसभा चुनाव में पड़ेगा?
हाँ। देखिए, पहली बात तो आपको मैं क्लियर कर दूं, साफ कर दूं कि राहुल गांधी जी की भारत जोड़ो यात्रा किसी राजनीतिक उद्देश्य की प्राप्ति के लिए नहीं, किसी सरकार की प्राप्ति के लिए नहीं थी। जब राहुल गांधी जी ने देखा कि इस देश के वातावरण में नरेंद्र मोदी और आरएसएस के लोग एक जहरीला वातावरण बना रहे हैं, जाति, धर्म, मजहब, हिंदू, मुसलमान, मंदिर, मस्जिद, आज़ादी के पिचहत्तर साल बाद भी हमारे देश के नौजवानों को सोचने नहीं दे रहे, वही जाति धर्म में बांट के रख रहे हैं। वो नौजवान अपना जॉब मांगता है नौकरी के लिए, जिसको कहा था कि हर साल दो करोड़ नौजवानों को नौकरी दूंगा, वो गायब। किसान को बड़ अच्छा मूल्य दिलाएंगे, वो गायब। वो गाना गाते थे मोदी जी 2014 में आए थे कि सखी सैया तो बहुत ही कमाते, महंगाई डायन खाए जाते, अब महंगाई डायन डार्लिंग हो गई उनकी। ये सारे मुद्दे हैं जो जनता झेल रही है, उस, उनसे हम निजात दिलाएंगे।
भारत जोड़ो यात्रा का असर दिखाई देगा 2023
असर देखिए, मेरी बात सुनिए, इसीलिए उन इन बातों को ही तो आम पब्लिक से जुड़ते हुए जा रहे हैं, उनसे पूछते जा रहे हैं, रंगकर्मियों से मिलते हैं, किसानों से मिलते हैं, उन महिलाओं से मिलते हैं, जगह जगह रुक के जो राहुल गांधी चल रहे हैं, ये ज़मीनी हकीकत देख के कि हमें जब सरकार बनेगी तो हमें किस तरह का भारत चाहिए, वो भारत का नक्शा बनाएंगे।
भैया आप के नेतृत्व में जो है जनपद कह लें या जिला पंचायत अध्यक्ष आपने आपके क्षेत्र से दिया, कितना असर ग्रामीण क्षेत्र में जो है दिखाई दे रहा है काम?
हाँ हाँ हम्म। देखिए, पूरे मध्य प्रदेश में DEWAS एकमात्र जिला है, यहाँ छः की छः जनपद हमारी, जिला पंचायत पूरी हमारी, तो ये इससे जनता का रुख पता चलता है। DEWAS जिले की जनता का रुख इससे साफ होता है कि वो Congress के हाथ मजबूत करना चाहती है, एक ऐसी स्वच्छ और स्वस्थ सरकार लाना चाहती है जो नौजवान, किसान, महिलाओं सबकी सुरक्षा कर सके। तो उसका असर डेफिनेटली देखने को मिलेगा, जनपदों में काम होगा, जिला पंचायत में काम होगा।
ठीक, धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो ये थे सोनकच्छ के विधायक और Congress के कद्दावर नेता SAJJAN SINGH VERMA, जिनका ये कहना था कि KAMALNATH की पंद्रह महीने की सरकार में किसानों को लेकर जो कुछ काम हुए थे या जो कुछ रह गए हैं उसे दो हज़ार तेईस में यदि Congress की सरकार बनती है तो प्राथमिकता के साथ पूरा किया जाएगा। और अब हमारे साथ मौजूद है सोनकच्छ से भारतीय जनता पार्टी के दो बार के विधायक रह चुके मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री SHIVRaj SINGH CHOUHAN के चहेते नेता राजेंद्र सिंह वर्मा। मुख्यमंत्री SHIVRaj SINGH CHOUHAN ने 2018 में तमाम विरोधों के बावजूद राजेंद्र वर्मा पर दाव खेला था, लेकिन नतीजा हार मिली। और अब हम उन्हीं से जानना चाहेंगे कि 2023 को लेकर उनकी क्या कुछ तैयारियां हैं, लगातार वो क्षेत्र में बने हुए हैं। बताएं राजेंद्र वर्मा जी, सबसे पहले आपका MP Tak में स्वागत है।
बहुत धन्यवाद आपका।
2018 उसमें मिली हार के बाद आप क्षेत्र में लगातार बने हुए हैं।
जी। बिल्कुल हार को स्वीकार किया और जिन लोगों ने वोट दिया उनके साथ न्याय भी किया। लगातार आज चार साल होने आए, लोगों के सुख में दुख में हर परेशानी में खड़े हैं और चुनाव को मैंने हमेशा खेल भावना के साथ लिया। हार जीत चलती है। जनता ने दो बार जिताया उसको भी सिरोधारी किया, जनता ने हराया उसको भी सिरोधारी किया, दोनों।
क्या क्या लगता है आपको Congress की पंद्रह महीने की सरकार रही, सज्जन वर्मा पीडब्ल्यूडी मंत्री रहे, क्या कुछ काम उन्होंने किए, क्या दावे थे, क्या वादे किए थे और कितना खरा उतरे?
देखिए, सज्जन वर्मा जी का मैं फिर आपको कहना चाहता हूँ कि वो उन्होंने केवल जबान को तलवे से लगाने के अलावा कुछ नहीं किया, लोगों के कंधे पर हाथ रखने के अलावा कुछ नहीं किया। एक कॉलेज उनने सोनकच्छ विधानसभा में नहीं बनाया, एक ग्रिड अपने पंद्रह महीने के कार्यकाल में उन्होंने नहीं बनाई। सुरजना से लेकर पीपलरावा के बीच की जो सबसे महत्वपूर्ण पुलिया जिसको पूरा सोनकच्छ का चक्कर काट के टोक के लोगों को जाना पड़ता, वो नहीं बना पाए। जीवाजीगढ़ से कलेरा की पुलिया नहीं बना पाए, कोई बड़ी सड़क की सौगात वो नहीं दे पाए, जबकि वो स्वयं मंत्री थे, उनके दस का
वो तो कहते हैं कि मंत्री रहते हुए चालीस से अधिक सड़कें सोनकच्छ को दी।
सूची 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 बता दें। और मैं आज फिर कह रहा हूँ कि छत्तीस साल के वो विधायक हैं, वो अपनी कोई की किताब छपा के बता दें, नहीं तो मैंने जो अपने साढ़े सात साल के कार्यकाल में किताब छपाई वो मैं उनको भेंट कर देता हूँ। एक बार स्पष्ट तो हो जाए कि काम किसने किया है। भाई मेरे खाते में तो तेईस करोड़ के आशीर्वाद हॉस्पिटल से चांदाखेड़ा की सड़क है जो तिरसठ साल में कोई नहीं बना पाए, बघेल साहब, सज्जन वर्मा, कोई नहीं बना पाए। मैंने चांदाखेड़े की सड़क बनी, वहाँ खाट में उठा के लोग ले जाते थे अपने पेशेंट को। फिर गंधर्वपुर से लेकर पीपलरावा की बयालीस करोड़ की सीसी रोड मैंने बनाई है, मेरे कार्यकाल की है। चिड़ावा से दोनता की सड़क मैंने बनाई है। बोरासा फाटे से लेके जिस सड़क पर आप आए हो वो सड़क भी मैंने बनाई, और अभी जिस सड़क से आप आए हो वो सड़क भी खराब है, उसको मजबूतीकरण भी मैंने कराया, सज्जन वर्मा ने नहीं कराया।
अच्छा, इसके अलावा एक और जो अहम बात है कि नर्मदा काली सिंध जो परियोजना है, सोनकच्छ काली सिंध नदी किनारे बसा हुआ है और इस क्षेत्र में नर्मदा काली सिंध परियोजना लाने की बात SAJJAN SINGH VERMA कह रहे हैं। KAMALNATH से उन्होंने भूमि पूजन भी करवाया था, इसे लेकर आप क्या कहें?
जिस पे उनकी मान्यता हो, जिस भगवान को मानते हो वो भी चले जाए, मैं भी चले जाऊँ, हम दोनों भगवान के पे हाथ रख के बोल दे कि काली सिंध परियोजना किसने करी थी। श्रीकांत पांडे की मानसिकता के, दूषित मानसिकता के कारण दो बार मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम कैंसिल हुआ। सोनकच्छ की जनता जानती है, वो उसका भूमि पूजन करने आने वाले थे। उसके बाद चूंकि आचार संहिता लग गई और चुनाव में हमारी सरकार नहीं बन पाई, तो KAMALNATH ने उसका भूमि पूजन किया। और सज्जन वर्मा ने इसके लिए कोई करस्पॉन्डेंस किया हो, कोई पत्र जारी किया हो, कुछ करा हो, विधानसभा में कोई कार्रवाई करी हो, कुछ भी करा हो तो मुझे बता दें। और वो तो विधायक थे ही नहीं, वो करेंगे कैसे? काली सिंध परियोजना तो सज्जन वर्मा कर ही नहीं सकते।
अच्छा, अब आपका आरोप है कि जो
फरवरी फर, नहीं, फरवरी में सुन लीजिए मेरी पूरी बात हो जाए, फरवरी में उनने भूमि पूजन किया और दिसंबर में सरकार बनी थी, तो कहाँ से इनने प्रयास करा उसके लिए? प्रयास तो सारा मेरा कराया हुआ था, इनने KAMALNATH को लाके भूमि पूजन कर दिया उसका।
आपका तो आरोप है कि भारतीय जनता पार्टी से जुड़े जितने भी गांव थे उस परियोजना में उन्होंने शामिल नहीं किया।
KAMALNATH ने छोड़ा उन्हें, बस उसके बाद उन्होंने यही किया, उसमें जोड़ने का काम कुछ नहीं किया। KAMALNATH ने जितने भारतीय जनता पार्टी के अखंड गाँव थे टोंक से लेके तो एबी रोड तक के हमारा राबड़िया से लेके सिंधनी, सिंधनी से लेके तो खरेली, खरेली से लेके कराड़िया, धतुरिया, सारे गांव जो भारतीय जनता पार्टी जीतती थी वो चालीस गांव उनने साजिशपूर्वक KAMALNATH की सरकार में हटवाए। और मैं उसके लिए लगा हूँ, मैं आपको बाकायदा उसका मैप आपको भेज सकता हूँ, मैं जो मैंने कार्रवाई की है वो मैं भेज सकता हूँ। और नर्मदा जो के जो अधिकारी हैं प्रमोद शर्मा, मैं लगातार उनसे संपर्क में हूँ और अधिकारियों से संपर्क में हूँ और चालीस गाँव जुड़ाने के लिए मैं पूरे प्रयासरत हूँ।
अच्छा, क्या मानते हैं राजेंद्र वर्मा जी की इंदौर भोपाल हाईवे पर बसा होने के बावजूद जो है सोनकच्छ आज भी जो है शिक्षा, स्वास्थ्य या रोजगार को लेकर यहाँ का युवा जो है DEWAS इंदौर का रुख कर रहा है?
देखिए, मैं आपसे फिर कह रहा कि मुझे तो केवल साढ़े सात साल मिले और साढ़े सात साल में मैंने जितना कर सकता था मैंने उसके साथ पूरा न्याय किया, ये सोनकच्छ की जनता जानती है। पर छत्तीस साल वाले भी तो बताएं कि आईटी क्यों नहीं खोल पाए, सोनकच्छ में कॉलेज क्यों नहीं खोल पाए। अरे कॉलेज के लिए लोगों को इंदौर जाना पड़ता था, हमने भोरासा में कॉलेज खोला, पीपल रामा में खोला, टोक खुर्द में खोला, ये कॉलेज नहीं खोल पाए एक वहाँ पर। एक कॉलेज हुआ करता था सोनकच्छ में राजा वो महाकाल, उसके अलावा तीनों तीनों ब्लॉक में कोई कॉलेज नहीं थे। हमने कॉलेज खोले। अब सज्जन वर्मा की आदत तो इसी है और KAMALNATH जी की भी आदत यही थी। कम इनका नेता भी रोता रहता है कि मेरे पास पैसा नहीं है, पैसा नहीं है, पैसा नहीं है, मामा ले गया, मामा ले गया, मामा ले गया। अरे मामा नहीं हुआ क्या औरंगजेब का खजाना हो गया जो मामा लेके चला गया? और ये भी रोते रहते हैं कि अरे मैं विपक्ष में विधायक हूँ, मेरी सरकार नहीं है, मेरी सरकार नहीं है। अरे भैया, पेंट की क्रीज भी खराब नहीं करना चाहता, शर्ट की क्रीज भी खराब नहीं करना चाहता, घेर दो विधानसभा अध्यक्ष का आसन, पकड़ लो मुख्यमंत्री को, विधानसभा में लगाओ क्वेश्चन, बैठो धरने पे, करो अनशन, लेटो सड़क पे, क्यों नहीं लेट रहे हो? पेंट की क्रीज भी खराब नहीं हो, शर्ट की क्रीज भी खराब नहीं हो और नेता बने रहना चाहते हो तो ये दोनों चीज़ें एक साथ नहीं चलती है। संघर्ष करना पड़ता है विपक्षी विधायकों को। मेरे पिताजी भी विपक्ष में रहे, हम लोग भी विपक्ष में रहे दो हज़ार के तीन के पहले तक, लेकिन ऐसा नहीं है कि हमने कोई काम नहीं किया या जनता की सुनवाई नहीं करी है। कितनी बार सड़क पर सज्जन वर्मा बैठे, बता बैठ ही नहीं सकते नीचे, वो उनके आलती पालती तो मारते बनती नहीं है उनसे।
अच्छा, अब 2023 सामने है, क्या मानते हैं आप, क्या मुद्दे हैं?
देखिए, हम तो सज्जन वर्मा जो सोनकच्छ की जनता है उसको बहुत अच्छे से महसूस हो गया है कि दो हज़ार अट्ठारह का निर्णय कहीं ना कहीं गलत हुआ था। आज भी नीले पीले फार्म सज्जन वर्मा और KAMALNATH के नाम पे लोग लेते हुए गांव में आपको दिख जाएंगे। कर्ज माफ़ी के झूठे वायदे पे ही आए थे, वो कर्ज माफ़ी हुई नहीं, किसान ओवर ड्यू हो गया, उसको ड्यू करने का काम भी हमारी सरकार ने करा। और आज जनता कहीं ना कहीं अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रही है।
तो सुना आपने, ये थे सोनकच्छ से दो बार भारतीय जनता पार्टी से विधायक रह चुके राजेंद्र वर्मा, जिनका ये कहना था कि KAMALNATH की पंद्रह महीने की सरकार में मंत्री रहते हुए SAJJAN SINGH VERMA ने क्षेत्र को कोई सौगात नहीं दी, उनके तमाम जो वादे हैं वो झूठे हैं। हमारे साथ इस समय जो है कुछ राजनीतिक दल से जुड़े लोग और इसके अलावा सोनकच्छ के व्यापारी आमजन मौजूद हैं। हम उन्हीं से जानना चाहेंगे कि उनका सपनों का सोनकच्छ कैसा हो और क्या कुछ यहाँ के जनप्रतिनिधियों ने उनसे वादे किए थे, क्या कुछ उनके दावे हैं, क्या मुद्दे हैं और क्या जनता के मन की बातें। हम नब्ज टटोलेंगे, जनता के पास भी जाएंगे और बात करेंगे कि सोनकच्छ जो है विकास के किस पायदान पर आज खड़ा है। बताएं, इस समय हमारे साथ सिंधिया समर्थक निरंजन सिंह सेंगर साथ हैं, उनसे जानना चाहेंगे। बताएं निरंजन सिंह जी, आप
मैं मैं भारतीय मैं भारतीय जनता पार्टी DEWAS ज़िले का उपाध्यक्ष हूँ। मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूँ। सबसे पहली बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो व्यक्ति जहाँ पर निवास करता है, जिस शहर में वो निवास करता है, जिस गली मोहल्ले में निवास करता है, वो उससे प्यार करता है, स्नेह रखता है। हर व्यक्ति चाहता है कि उसका शहर सुंदर हो, सपनों का शहर हो, सुविधाएं हो, बिजली, पानी, सड़क, स्वास्थ्य, स्कूल, रमणीक पार्क हो, बगीचे हों, बुज़ुर्गों के लिए स्थान हो, माता बहनें स्वच्छ वातावरण में घूम कर आएँ, कुछ व्यायाम के से केंद्र हो, शारीरिक दृष्टि से अपने बच्चे आगामी भविष्य में हमारे नगर का, हमारे देश का नाम उज्जवल कर सके, रोशन कर सके। लेकिन इन सभी बातों का हमारे इस नगर में दुर्भाग्य है कि उसका अभाव है।
आपकी तो सरकार है बरसों से,
नहीं, सरकार हमारी अट्ठारह उन्नीसवें वर्ष में हमारी सरकार है। सरकार ने काम किए हैं, लेकिन सरकार से काम करा के लाना जनप्रतिनिधि का भी दायित्व होता है। आप मीडिया में काम करते हैं, बहुत कुशल पत्रकार हैं, कभी-कभी आपको भी प्रेशर का उपयोग करके हमारी बात को मनवाना होता है। आज पचास वर्ष से हमारे नगर के अंदर नगर परिषद Congress की बैठी हुई है। आप मुझसे नहीं, पब्लिक से पूछिए आप कि नहीं, मैं जो है जनता का आदमी हूँ, मैं कोई किसी पार्टी का कार्यकर्ता नहीं हूँ।
आप पहले भी Congress में रहे हैं,
जो संगठन, जो संघ निष्ठा से जो काम करता हूँ।
आखिर कौन जिम्मेदार है सोनकच्छ आज पिछड़ा हुआ है विकास?
जन जनप्रतिनिधि जनप्रतिनिधि जिम्मेदार है।
आप मानते हैं जनप्रतिनिधि होने के नाते आप भी जिम्मेदार हैं?
मैं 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 भी वार्ड दो का जनप्रतिनिधि हूँ। जनता ने मुझे महिला सीट होने के नाते मेरी पत्नी को जवाबदारी सौंपी है। यदि मैं उस पर खरा नहीं उतरूंगा तो निश्चित रूप से अगली बार मुझे जनता धूल चटाएगी नीचे।
आप मानते हैं विकास नहीं हुआ सोनकच्छ, जिम्मेदार कौन,
बिल्कुल बिल्कुल मानते जनप्रतिनिधि, सरकार जिम्मेदार नहीं है।
भाजपा की या Congress की?
नहीं, Congress की सरकार पंद्रह महीने थी, वो चाहते तो इस नगर को नई दिशा दे सकते थे। नगर को सुंदर बना के, बड़ा मलारा में मैं गया था, एक छोटा सा बहुत कस्बा है, उस कस्बे को सुंदर वहाँ के जनप्रतिनिधि ने बनाया है, जो कि वर्तमान में लोक निर्माण मंत्री हैं गोपाल भार्गव जी, उनका गृह नगर है। तो वही परिस्थिति हमारे नगर को भी मिली थी एक सौगात कि यहाँ पे पंद्रह महीने लोक निर्माण के मंत्री थे, तो इस नगर को सुंदर बनाना था। मैं आरोप प्रत्यारोप की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं एक सामान्य बात है, सामान्य चर्चा है।
जी बिल्कुल, जाहिर सी बात है कि Madhya Pradesh सरकार में पंद्रह महीने पीडब्ल्यूडी मंत्री थे SAJJAN SINGH VERMA, लगातार जो है वो यहाँ से जीतते आए हैं, पांच बार के सोनकच्छ से विधायक है। आप पार्टी के नेता हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे भी जानना चाहेंगे। बताएं भाई साहब, सोनकच्छ जो है आज भी विकास की बाट जोड़ा है, पिछड़ा हुआ है, क्या कहेंगे आप, कौन जिम्मेदार है?
इसमें अगर देखा जाए तो जनप्रतिनिधि हैं जिनके हाथ में आज कमान है यहाँ की, उन्हें ना तो नगर से कोई लेना देना है, ना कभी जनता के बीच में आते हैं। आज हम अगर बाज़ार की हालत देखते हैं तो जाम लगे रहते हैं, फोर व्हीलर चा फोर व्हीलर टू व्हीलर चाहो जहाँ खड़ी करके दुकान पर खरीदी करते हैं लोग। अभी कल अतिक्रमण हटा तो जो अतिक्रमण ऊपर का हटाना था वो तो स्वाभाविक था, ठीक था, वो बाहर आ रहा था जिससे गाड़ी घोड़े टच होते थे। लेकिन ये जो रोड पे जो नालियाँ बनी हुई थी ये तोड़ दी गई, ये गलत तोड़ दी गई है। आज खरीदी करने के लिए बच्चे बच्ची के लेके आती है माता बहनें तो नालियों में से गुजरना पड़ता है, बच्चे गिर जाते हैं, ये हालत बनी हुई है। तो ये गलत इन्होंने सोची समझी साजिश से ये अतिक्रमण तोड़ा गया।
आपको लगता है एक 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 महती परियोजना यहाँ पर नर्मदा कालीसिंध परियोजना है, क्या मानते हैं उसका कितना लाभ सोनकच्छ नगर को मिलने जा रहा है?
जी। अभी अभी तक तो नगर में पानी की कोई समस्या नहीं है, पानी पर्याप्त है और हमारे जो डैम है पिपलेश्वर महादेव से बना हुआ है, कृपा है बाबा भैरवानंद जी की, किसी बात की पानी की कोई परेशानी नहीं, पा, पानी की कोई समस्या नहीं नगर में।
पानी की कोई समस्या नहीं। विकास की बात की जाए शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार के क्षेत्र में।
विकास की बात ये तो इस मामले में तो सभी में पिछड़े हुए हैं। स्वास्थ्य, शिक्षा, रोटी, कपड़ा, मकान के बारे में तो कोई भी जनप्रतिनिधि बात ही नहीं करते हैं। यहाँ हमारे जो स्थानीय नेता हैं वो भी कभी इसके लिए पहल नहीं करते हैं, ना बात करते हैं। आज स्कूलों की हालत ख़राब है, अस्पताल के जहाँ तक अस्पताल की ठीक हालत है, जनप्रतिनिधि जाते रहते हैं, देखते रहते हैं, तो कहीं ना कहीं जनप्रतिनिधि हर क्षेत्र में अगर जाएंगे तो वहाँ सुधार होएगा।
जी बिल्कुल, जनप्रतिनिधि यदि क्षेत्र में जाएंगे तो सुधार होगा। आप बताएं भाई साहब, आप सोनकच्छ के निवासी हैं,
सोनकच्छ के अंदर सोनकच्छ के अंदर सुंदरीकरण होना चाहिए, रोड पक्के होना चाहिए, अतिक्रमण हटना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, सबको रोज़गार मिलना चाहिए।
क्या क्या यहाँ पर आपको क्या लगता है शिक्षा के क्षेत्र में या रोजगार के क्षेत्र में यहाँ के युवा को आज भी DEWAS इंदौर का रुख करना पड़ता है,
बहुत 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 चीज़ की कमियाँ हैं यहाँ पे, बहुत चीज़ की कमियाँ हैं यहाँ पे, बहुत चीज़ की कमियाँ हैं यहाँ पे।
कमियां हैं तो लोग जरूर मान रहे हैं कमियां। हमारे साथ कुछ पत्रकार साथी भी मौजूद हैं, हम उनसे जानना चाहेंगे कि क्या यहाँ के मुद्दे हैं। आप आप बताएं भाई साहब, आप बरसों से यहाँ पर क्षेत्र की पत्रकारिता कर रहे हैं।
मुद्दे सोनकच्छ का विकास रुका सा पड़ा है एक तरीके से। हाईवे पे होने पे, राजधानी से मात्र 120 किलोमीटर दूर होने के बावजूद भी सोनकच्छ नगर पिछड़ा है। ना कोई इंडस्ट्रियल है यहाँ पर, ना एजुकेशन में कोई college, interest engineering college, science college, polytechnic college, agriculture college, शिक्षा के नाम पे बिल्कुल जीरो है। मॉडल स्कूल सोनकच्छ का बिसाखेड़ी में बनता है, जहाँ से पंद्रह किलोमीटर दूर। खेल स्टेडियम बनता है पैंतीस किलोमीटर दूर, ग्राम धंधेड़ा में जाके बनता है। सोनकच्छ का विकास रुका हुआ है और आगे भी कोई भविष्य नहीं दिख रहा है इसका।
एक और पत्रकार साथी हमारे साथ है, बताएं सोनकच्छ का विकास आज भी रुका पड़ा है, कौन जिम्मेदार है इसके लिए?
जिम्मेदार यहाँ के जनप्रतिनिधि जिम्मेदार हैं, चाहे वो भाजपा के हों या Congress के हों, सभी लोग इसके लिए बराबरी के जिम्मेदार हैं। सोनकच्छ नगर शिक्षा, रोज़गार और स्वास्थ्य तीनों चीज़ों में काफ़ी पिछड़ा हुई है। हाईवे पर होने के बाद भी यहाँ स्वास्थ्य हो या शिक्षा हो या रोज़गार हो, तीनों ही उपलब्ध नहीं है। अगर किसी को मामूली चोट भी लग जाती है तो DEWAS रेफ़र होना पड़ता है। बच्चों को बारहवीं के बाद अगर शिक्षा ग्रहण करना है तो DEWAS जाना पड़ेगा और रोज़गार के लिए भी बड़े शहरों की ओर देखना पड़ता है। तो आज तक के किसी भी जनप्रतिनिधि ने रोज़गार से लेकर शिक्षा कभी ध्यान नहीं दिया और इसी के कारण नगर का विकास भी नहीं हो पाया।
तो सुना आपने, शिक्षा और रोजगार के लिए आज भी सोनकच्छ क्षेत्र के जो युवा है उन्हें DEWAS या इंदौर का रुख करना पड़ता है। एक निर्दलीय युवा पार्षद भी हमारे साथ मौजूद है। संदीप जी बताएं, आज भी आपके क्षेत्र का युवा DEWAS और इंदौर का रुख कर रहा है, क्या वजह है?
भाई साहब, आज देश आज़ाद हुए लगभग पिचहत्तर साल हो चुके हैं, लेकिन इन पिचहत्तर सालों के बाद भी आज स्थिति ये है कि आप सोनकच्छ को देख लीजिए, सोनकच्छ का विकास तीन किलोमीटर में ख़त्म हो गया है। लगभग पैंतीस साल तक यहाँ Congress के माननीय SAJJAN SINGH VERMA ने राज करा है, अभी भी वो यहाँ से विधायक हैं। बीच में साढ़े सात वर्षों तक भाजपा से राजेंद्र जी वर्मा विधायक रहे, लेकिन नगर के लिए कुछ खासी, कोई खासी सौगात ये नेता नगर के लिए कोई खासी सौगात नगर को नहीं दे पाए। आप देख रहे हैं हमारे पास इतना अच्छा जल स्रोत है, लेकिन यहाँ कोई लघु उद्योग, कुटीर उद्योग की स्थापना नहीं है। महिलाओं के लिए कोई विशेष सुविधाएं नहीं है, बच्चों के लिए कोई इंडोर स्टेडियम नहीं है, कोई आईटीआई कॉलेज तक की अभी तक यहाँ सोनकच्छ विधानसभा में स्थापना नहीं हुई है, पर्टिकुलर सोनकच्छ में। मेरा कहने का मतलब ये है कि आज़ादी के पिचहत्तर साल बाद भी क्या एक जनप्रतिनिधि का दायित्व तो केवल मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति कराने तक ही सीमित होना चाहिए? क्या बिजली, सड़क, पानी यही मुद्दे हैं आम जनता के? इससे आगे ये जनप्रतिनिधि कभी कुछ नहीं सोचेंगे। हाल ही में दो दिन पहले इस नगर में भाई साहब अभी अतिक्रमण की समस्या काफ़ी विद्यमान थी, अतिक्रमण से निजात इस सोनकच्छ को बहुत ज़रूरी है, लेकिन हाल ही में दो दिन पहले प्रशासन की एक ऐसी अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई सोनकच्छ में हुई जिसने आम जनता के मन में कई तरह के सवाल पैदा कर दिए। जबकि जनप्रतिनिधियों का दायित्व रहता है कि वो मौके पर आए और जनता की समस्याओं को सुने। प्रशासन ने अपने मनमाफी तरीके से अपने हठधर्मिता चलाते हुए मुख्य बाजार में से अतिक्रमण को तोड़ना चालू करा और जिसका कोई अभी तक तो फिलहाल कोई सुध लेने नहीं आया।
कोई सुध लेने आया है नहीं जनप्रतिनिधि, भाजपा Congress से कोई?
हमारे द्वारा आवाज़ उठाने पे एसडीएम ने आज मीटिंग रखी है फिर से नगर प्रशा जनप्रतिनिधियों के साथ, उसके बाद आगे के निर्णय लिए जाएंगे। मेरा कहने का मतलब ये पड़ता है कि नगर परिषद के पंद्रह पार्षदों को इस अतिक्रमण के बारे में कोई सूचना नहीं दी गई, कोई आ, किसी प्रकार की मार्किंग नहीं की गई, लाइनिंग नहीं की गई, चिन्हित नहीं किया गया। लोगों का कहना है कि उनको नोटिस तक तामील नहीं कराया गया। और मेरा मानना यह है कि अतिक्रमण अगर हटाने की शुरुआत यहाँ से हुई तो उसने कई प्रश्न समाज के बीच में पैदा कर दिए, जिन प्रश्नों का प्रशासन कोई प्रॉपर उत्तर नहीं दे पाया। मेरा कहने का मतलब ये है भाई साहब कि अगर इस बीच अगर नगर में कोई अराजकता फैलती या कुछ फैलता तो उसका जवाबदार कौन रहता है? यहाँ से विधायक Congress के हैं, वो सीधा सत्ता पे आरोप लगा देते हैं, सत्ता कह देती है हमारा विधायक नहीं है, परेशान वही आम आदमी होता।
हमारे साथ मौजूद है सोनकच्छ सराफा व्यापारी एसोसिएशन के अध्यक्ष सोनी जी, उनसे बात करना चाहेंगे। बताएं भाई साहब, क्या सोनकच्छ नगर में क्या कुछ विकास होना था, क्या लग रहा है आपको?
सोनकच्छ में अभी तो फ़िलहाल में कुछ भी विकास नहीं है। यहाँ पर पूरी रोडें जो है पूरी रोडें खुदी हुई पड़ी हुई है। हर जगह अतिक्रमण है, ट्रैफिक की समस्या यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। बीच रोड पर गाड़ी खड़ी कर जाते हैं, कोई ध्यान देने वाला नहीं, नगर निगम नगर पालिका कोई ध्यान नहीं देता है। हर टाइम पे दिवाली के टाइम पे भी लोग उन यहाँ पे जो है भयंकर ट्रैफिक रहता है, उसका भी कोई ध्यान नहीं देते हैं। ना यहाँ पब्लिक के लिए कोई गार्डन है, ना बच्चों के लिए कोई खेलने की व्यवस्था है, ना कुछ ग्राउंड वगैरह कुछ भी नहीं है।
कौन जिम्मेदार है इसके लिए?
सब नगर के लोग ही जिम्मेदार, नगर के जो प्रतिनिधि, जो जनप्रतिनिधि है, वो लोग जिम्मेदार है इसके लिए।
क्या नगर की जनता ने कभी मांग उठाई, भाजपा Congress हो या और भी अन्य राजनीतिक दल के नेताओं से कि
नगर की जनता ने तो बहुत बार मांग उठाई है इसकी, बहुत बार हुआ भी सही। अभी जो यहाँ पे जो शमशान बना है नगर के लोगों द्वारा और माननीय जी SAJJAN SINGH VERMA, उन्होंने कुछ चंदा दे के ना उसको बनवाया है, बाकी अभी तक कोई विकास यहाँ पे नहीं हुआ ज़्यादा।
मतलब आज भी विकास की बाट जो रहा है सोनकच्छ?
आज, आज भी आप हर गली में जाएंगे, हर गली में देखेंगे आप, पूरा रोड खुदा मिलेगा आपको। पूरी सोनकच्छ नगर में देखेंगे आप तो सब दूर खुदा रोड है, कुछ भी नहीं हुआ यहाँ।
क्या चाहते हैं आप, कैसा हो सोनकच्छ?
सोनकच्छ साफ सुथरा सुंदर हो, खूबसूरत हो, यही चाहते हैं हम।
आपका नाम?
मैं मनोज सोनी, सोनकच्छ सराफा व्यापारी संघ का अध्यक्ष।
राजेंद्र सिंह मथानिया नाम है मेरा, ग्राम तालोद से हूँ मैं, सोनकच्छ विधानसभा क्षेत्र लगते हैं। हमारे जो विधायक है SAJJAN SINGH VERMA, हमारे गांव दालोद में ग्रिड की समस्या ख़त्म हो गई, बिजली की बिल्कुल भी समस्या ख़त्म है, मतलब नहीं तो बहुत परेशान हो चुके थे वहाँ पे। आज पानी की इतनी पर्याप्त व्यवस्था है, बिजली की वजह से किसान बहुत खुश है वहाँ पे। और छाए संतुष्ट हूँ मैं, मेरे गांव में ग्रिड है, अभी वहाँ पे हाई सेकेंडरी स्कूल करवाया उन्होंने और रोड बनवाया और अभी एक बिल्डिंग दी है हमारे यहाँ पे शासकीय भवन, और एक करोड़ की लागत से स्वच्छ जल योजना के वो पूरे पेयजल के लिए टंकी का निर्माण हो रहा है।
आप विकास से संतुष्ट हैं? ठीक है, चौक है ना सोनकच्छ के बजरंग चौक पर हमारे साथ मौजूद है सत्तर वर्षीय बुजुर्ग बद्रीदास जी महंत। हम उन्हीं से जानना चाहेंगे। आपने दादा सोनकच्छ को बचपन से देखा है, नज़दीक से देखा है,
हम्म, हाँ बिल्कुल। सोनकच्छ में कोई खास परिवर्तन आज तक हुआ ही नहीं। जो पाँच पच्चीस साल पहले कॉलेज बना था वही कॉलेज है, उसके बाद कोई उन्नति नहीं। जो हायर सेकेंडरी स्कूल थे वो के वही है, उसके बाद कोई उन्नति नहीं है। ना नगर में कोई खास विकास हुआ है, कुछ भी नहीं हुआ। यहाँ जितने भी विधायक सत्ता के विपक्ष के जो भी आए, मतलब किसी ने भी आज तक इतनी बात पे गौर ही नहीं किया कभी भी।
किसे जिम्मेदार मानते दादा विकास का नहीं होना सोनकच्छ जैसे कस्बे?
अरे साहब बरसों से नहीं हो रहा है विकास, आज से नहीं है, पच्चीस तीस साल से तो कुछ भी नहीं है। ये कॉलेज बना था पच्चीस तीस साल पहले, उसके बाद से तो कोई विकास ही नहीं हुआ सोनकच्छ में। सोनकच्छ जैसी थी वैसी की वैसी है, खाली जनसंख्या बढ़ी है, बाकी कोई विकास के नाम से कुछ भी नहीं हुआ।
तो सुना आपने, जनसंख्या भर बढ़ी है लेकिन विकास के नाम पे सोनकच्छ में कुछ नहीं हुआ। दादा सोनकच्छ में क्या विकास हुए हैं आप?
जी। कुछ भी विकास नहीं हुआ सर, और बेरोजगारी हो गई और धंधा यहाँ का बिल्कुल ही चौपट हो गया।
कारण धंधा चौपट होने का कारण
धंधा क्या मंडी की वजह से एक तो मंडी बिल्कुल फेल हो गई और यहाँ पर आसपास जो भी जैसे आष्टा है वहाँ का धंधा बिल्कुल बढ़िया चल रहा है पर यहाँ तो बिल्कुल देख लो साहब दुकान वाले सब बैठे हुए हैं कुछ धंधा ही नहीं बिल्कुल भी नहीं है।
कब कब से ठप हुआ ये
ये, ये तो इसके एक, एक साल एक दो साल हो गए सर बिल्कुल ही धंधा चौपट हो गया।
क्या कारण है जी इसके पीछे?
अब धंधा क्या कह सकते हैं कुछ मंडी की एक तो मंडी की वजह से है और इसके बाद बेरोज बेरोजगारी भी बहुत चल रही है।
क्या क्या किसे जिम्मेदार मानते हैं
और ये अतिक्रमण और एक अतिक्रमण आ गया इसकी वजह से भी थोड़ा बे धंधा नहीं है ना अतिक्रमण चल रहा है। वो हमने सुना है कि पूरा ये आसपास की पट्टी भी पूरी जा रही है इससे भी बे और धंधा चौपट हो जाएगा हमारा।
आप? आपने किसी को शिकायत दर्ज कराई, मांग उठाई, कोई आया आपके पास जिम्मेदार जनप्रतिनिधि?
शिकायत दर्ज क्या करी सर? कोई भी नहीं आया सर अभी तक तक। कुछ क्या कुछ समझ
क्या कहते हैं विधायक जी या सत्ताधारी दल के नेता?
ये क्या कह रहे हैं कुछ भी नहीं बोल रही है सर। कोई बोल ही नहीं रहा है इस संबंध में।
क्या नाम है आपका?
ओम प्रकाश पुरोहित।
कैसा हो आपका सोनकच्छ?
अच्छा हो, विकास हो, आगे बढ़े। मैं हरियाली चाहती हूँ, बगीचा चाहती हूँ यहाँ पे। स्कूलों में अच्छी सुविधा होनी चाहिए, हॉस्पिटल अच्छा होना चाहिए। हॉस्पिटल में कोई भी सुविधा नहीं है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में। रात को जाते हैं लेकिन कुछ भी सुविधा नहीं है वहाँ पे।
किसको जिम्मेदार मानती है आप इसका?
मैं सरकार को ही मानती हूँ। थोड़ी बहुत तो मतलब होना चाहिए गवर्नमेंट के लिए, थोड़ा बहुत तो सोनकच्छ का विकास होना चाहिए। ये मेरा कहने का मतलब।
अच्छा, छात्राओं के लिए यहाँ पे कॉलेज
छात्राओं के लिए तो ठीक है, लेकिन और भी थोड़ा होना चाहिए कि बाहर नहीं जाना पड़े।
कॉलेज वगैरह
यहाँ ज़्यादा वो नहीं है पढ़ाई के लिए भी, लेकिन हाँ ठीक है, जो भी है।
सोनकच्छ सुंदर और छात्राओं के लिए कॉलेज हो।
हाँ कॉलेज भी हो, सबसे मेन गवर्नमेंट हॉस्पिटल का विकास होना चाहिए, उसमें कुछ भी नहीं है। मरीज़ जाते हैं लेकिन फिर भी कोई सुविधा नहीं मिलती उनको।
आपका नाम?
आयुषी मौर्य।
क्या कुछ चल रहा है इन दिनों सोनकच्छ में?
सर वर्तमान में जो अतिक्रमण वाली कार्रवाई हुई थी दो दिन पहले विकास और विध्वंस में अंतर रहता है। पिछले दो दिन में जो हुआ है वो विध्वंस ज़्यादा लग रहा है। प्रशासन की तरफ से विकास के लिए उनकी कहीं ना कहीं कार्रवाई होना कम नज़र आ रहा है। भाई उनके पास जिम्मेदार निश्चित तौर पे मैं तो प्रशासन को मानता हूँ क्योंकि अतिक्रमण प्रशासन के सामने ही हुआ है।
कौन जिम्मेदार है इसके लिए? कोई जनप्रतिनिधि खड़ा नहीं हुआ आपके साथ आगे?
जनप्रतिनिधि कोई भी नहीं आए, किसी के पक्ष में ना आए, ना पक्ष में ना विपक्ष में मेरे सामने तो। पर जब नगर पंचायत में ऑलरेडी इंजीनियर रहते हैं, नक्शा पास होता है, जब वो लोगों को नहीं दिखता है क्या कि भाई अतिक्रमण हो रहा है, जब क्यों नहीं रोकते हैं निर्माण के समय? कस्बा पटवारी क्यों नहीं देखता है कि यहाँ पे गुमटी लग रही है, यहाँ पे ये हो रहा है? जब पूरा डेवलप हो जाता है कोई भी चीज़, उसके बाद में कोई भी व्यक्ति हो उसका रोजगार जाएगा तो विरोध होगा।
इतनी बड़ी मुहिम चली, लेकिन क्या सत्ताधारी दल का नेता या आपके स्थानीय विधायक आपके पास आए या लोगों का
नहीं नहीं, अभी तक तो मैं मेरे वहाँ तो या मेरे जो नॉलेज में आम जनता के उसमें समर्थन में या उनके दर्द सुनने पॉलिटिकल व्यक्ति तो कोई भी नहीं आया है किसी पार्टी।
क्या माने उनकी चुप्पी को क्या मानेंगे?
अब उनकी चुप्पी तो वोट बैंक की रहती है जनरली। कोई भी व्यक्ति अपना वोट बैंक बिगाड़ना नहीं चाहता है तो उस संदर्भ में इन्वॉल्वमेंट नहीं हुआ होगा, ये लगता है।
आपका शुभ
मैं सुनील माहेश्वरी दरक।
तो देखा और सुना आपने कि सोनकच्छ क्षेत्र के नेताओं के क्या कुछ अपने अपने दावे हैं और क्या कुछ वादे हैं। वहीं सोनकच्छ क्षेत्र की जनता के मन में क्या टीस है। आज़ादी के 75 वर्ष बाद भी आज सोनकच्छ क्षेत्र जो है विकास की बाट जो रहा है। अब आने वाले 2023 के विधानसभा चुनाव में सोनकच्छ की राजनीति का ऊँट किस करवट बैठेगा, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। कैमरामैन रईस के साथ शकील खान, MP Tak, सोनकच्छ। मध्य प्रदेश की हर बड़ी खबर देखने के लिए जुड़े रहिए MP Tak के साथ।